नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर। Nagpur जिले के कामठी में प्रॉपर्टी विवाद में दो गुटों के बीच मारपीट, युवक का सिर फोड़ा, दोनों गुटों पर हुआ मामला दर्ज। राज्य में बनेगी भाजपा शिवसेना की सरकार, केंद्रीय राज्य मंत्री रामदास आठवले का बयान। शिवसेना को कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस से कोई लाभ नहीं मिलेगा। और ओबीसी नेता बबनराव तायवाड़े ने राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की सदस्यता से दिया इस्तीफा। ओबीसी आरक्षण पर राजनीतिक दलों के फैसले से जताई नाराजगी।
और अब खबरें विस्तार से। मोदी पड़ाव इलाके में प्रॉपर्टी विवाद में दो गुट आपस में भिड़ गए। मारपीट के दौरान शारिक अंसारी की आंख फोड़ने की कोशिश की गई, वहीं उसके बेटे की बेदम पिटाई की गई। वहीं मारपीट में रीता अंसारी, अमन अंसारी, आर्य बागड़े जख्मी हो गए। शारिक की पत्नी रीता ने जूनी कामठी थाने में शिकायत दर्ज कराई। घायल शारिक को उप जिला अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद मेयो रवाना किया गया। पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और आरोपियों में एक पूर्व महिला नगर सेविका का भी समावेश है।
पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार बंसोड़ का एक पुराना मकान है। इसकी बिक्री का कारनामा कुछ साल पहले रीता अंसारी के साथ हुआ था। इसके पश्चात मकान मालिक ने अन्य लोगों के साथ सौदा किया। पूर्व नगर सेविका मोहलता मेश्राम से बिक्री का सौदा किया गया था। कब्जे को लेकर पहले रीता और आरोपी के बीच विवाद हुआ था। इसके चलते रीता अंसारी ने दीवानी मामले में अपराध दर्ज किए जाने की 11 जनवरी 2021 को अर्जी लगाई गई। न्यायालय ने 9 अगस्त 2021 को अश्वजीत पुनाजी वासनिक, धीरज आनंद चांदुरकर, श्यामराव मेश्राम, पूर्व नगर सेवक प्रमोद दादा कामड़े और पूर्व महिला नगर सेविका मोहलता दिगंबर मेश्राम के खिलाफ मामला दर्ज करने के आदेश पुलिस को दिए। पुलिस ने मामला दर्ज कर दो आरोपियों सूर्यकांत गुलाबराव महादुले और प्रकाश गुलाबराव महादुले को गिरफ्तार किया। इसी मामले में लाल ओली कामठी निवासी सूर्यकांत गुलाबराव महादुले ने भी पुलिस में शिकायत दी कि आरोपी रीता अंसारी, शारिक अंसारी, अमान अंसारी व उसके भाई ने मिलकर घर के विवाद को लेकर डंडे से मारपीट की और गाड़ी के कांच फोड़े।
केंद्रीय समाज कल्याण राज्य मंत्री रामदास आठवले ने एक बार फिर भविष्यवाणी की है कि राज्य में कुछ दिनों में फिर भाजपा सेना युति का सरकार बनेगी। उन्होंने राज्य में दो दिनों से राजनीतिक स्तर पर दोनों पार्टी नेताओं की ओर से किए जा रहे वक्तव्य के आधार पर ये दावा किया। उन्होंने ये भी कहा कि शिवसेना और भाजपा एक साथ आए, इसके लिए पहले से मैं प्रयास कर रहा हूँ।
Nagpur आए केंद्रीय समाज कल्याण राज्य मंत्री रामदास आठवले ने पत्रकारों से चर्चा में कहा कि शिवसेना को कांग्रेस और राष्ट्रवादी के साथ रहने से कोई फायदा नहीं है।
शिवसेना के कई विधायक भी चाहते हैं कि भाजपा के साथ ही जाए। महाविकास आघाड़ी सरकार में खुद शिवसेना भी परेशान चल रही है। उसकी परेशानी छिपी नहीं है, इसलिए उसे भाजपा के साथ आना चाहिए। अभी भी वक्त है, दोनों पार्टी को एक साथ आना चाहिए, तभी राज्य के विकास को गति मिलेगी। उन्होंने कहा कि भाजपा नेताओं को भी उद्धव ठाकरे से चर्चा करनी चाहिए। केंद्रीय राज्य मंत्री ने कहा कि केंद्रीय मंत्री नारायण राणे और शिवसेना के बीच जो विवाद चल रहा है उसे खत्म कर देना चाहिए। राज्य की सत्ता के लिए ये जरूरी है। अगर शिवसेना महाविकास आघाड़ी से अलग होती है तो राज्य में नई सरकार बनाने का रास्ता साफ होगा।
ओबीसी महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष बबन तायवाड़े ने ओबीसी आरक्षण के मुद्दे को राजनीतिक अखाड़ा बनाने के सभी दलों के फैसले पर नाराजगी जताते हुए राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। इस संबंध में अपना इस्तीफा राज्यपाल को भेज दिया है।
बबनराव तायवाड़े ने बताया कि राज्य सरकार के अध्यादेश के बाद भी इस समुदाय को पूर्ण आरक्षण नहीं मिलेगा। उन्होंने उम्मीद जताई कि सभी राजनीतिक दल समझेंगे कि फैसला अब केंद्र के हाथ में है। ओबीसी को 27% आरक्षण नहीं मिलेगा और तब तक उन्हें किसी भी संवैधानिक पद पर रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं होगा। तायवाड़े ने कहा कि ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर सभी राजनीतिक दल बेखबर है। उन्हें आरक्षण का मसला समझ में नहीं आया। उनका राजनीतिक विवाद समाज के लिए एक बड़ी क्षति है। इस नुकसान की अनुमति राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ कभी नहीं देगा। इसलिए जब तक समाज को 27% आरक्षण नहीं मिल जाता तब तक लड़ाई जारी रहेगी। इस दौरान उन्होंने कहा कि महासंघ की ओर से सभी जिलों के पदाधिकारी महासंघ की मांगों को राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, सामाजिक न्याय मंत्री सोनिया गांधी, राहुल गांधी और शरद पवार को रविवार 22 सितंबर को भेजेंगे। डॉक्टर तायवाड़े ने कहा कि ओबीसी के आरक्षण के मुद्दे पर राजनीतिक दलों को कोई जानकारी नहीं है। अध्यादेश के बाद भी ओबीसी घाटे में है। अगर फिलहाल आरक्षण दिया भी जाता है तो सभी जिलों में एक जैसा नहीं होगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को कुल जनसंख्या का 30% आरक्षण प्राप्त है। बाकी 20% आरक्षण ओबीसी को मिलेगा। अब तक 27% आरक्षण राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ का लक्ष्य है। इसीलिए पद से इस्तीफा देकर आरक्षण का लक्ष्य पूरा करना है।
Nagpur के चर्चित महेश उर्फ गमछू लांबट की हत्या में गौरव रगड़े को कोतवाली पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इस प्रकरण में गौरव पांचवा आरोपी है। 14 सितंबर की रात गमचू की जूनी शुक्रवारी के गजानन चौक पर हत्या कर दी गई थी।
पुलिस ने 15 सितंबर को गमचू के हत्या के सूत्रधार पीयूष उर्फ दद्या मालवंडे, लोकेश येड़ने, वैभव बांते तथा उनके नाबालिग साथी को गिरफ्तार किया था। इसके बाद से ही अजनी निवासी गौरव की खोजबीन की जा रही थी। उसे शुक्रवार को अदालत में पेश करके 21 सितंबर तक हिरासत में लिया गया है। कोतवाली पुलिस 3 से पीयूष उर्फ दद्या तथा उसके साथियों से पूछताछ कर रही है।
इस पूछताछ में दद्या कोई भी ठोस जानकारी नहीं दे रहा है। वह गमछू द्वारा विवाद करके धमकी दिए जाने से हत्या करने का बता रहा है। अजनी के कुख्यात अपराधियों के माध्यम से गमचू के हत्या की सुपारी दिए जाने का बता रहे हैं। दद्या अजनी के कुख्यात गैंग के मुखिया से जुड़ा हुआ है। इस मुखिया के साथ ही दक्षिण Nagpur के विवादित बिल्डर से जुड़े हुए हैं। एक जमीन को लेकर बिल्डर का गमचू से भी विवाद चल रहा था। संदेह जताया जा रहा है कि यही विवाद तो शायद गमचू की हत्या का कारण नहीं बना। खैर, गमचू की हत्या का पांचवा आरोपी गौरव रगड़े को गिरफ्तार किया गया है, जिससे अभी क्या जानकारी सामने आती है ये आने वाले दिनों में पता चलेगा।
पारडी पुलिस ने तेज कार्रवाई करते हुए शिकायत मिलने के बाद 48 घंटों के भीतर लोहे के रॉड से भरा ट्रक चुराने वाले को धर दबोचा। आरोपी जय हिंद नगर मानकापुर निवासी संजय ढाने बताया गया। पुलिस सीसीटीवी कैमरों की मदद से आरोपी तक पहुंची।
प्राप्त जानकारी के अनुसार नवीन नगर पारडी निवासी हरिप्रसाद ख्याल सिंह यादव के पास का ट्रक है। उन्होंने इस ट्रक में रायपुर से लोहे की रॉड लेकर Nagpur आकर माल खाली करना था, लेकिन एक दिन में माल पूरा खाली नहीं होने से वह कापसी पारडी स्थित सर्विस रोड पर ट्रक खड़ा करके घर चले गए। अगले दिन सुबह आने पर उन्हें ट्रक नहीं दिखा। किसी ने दस लाख इक्यानवे हजार नौ सौ इकसठ रुपए के माल सहित ट्रक चुरा लिया था। चोरी का पता चलते ही हरिप्रसाद ने पारडी थाने में शिकायत दर्ज कराई। मामला दर्ज कर पारडी पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। आसपास के चौराहों पर लगे सीसीटीवी कैमरों से पता चला कि आरोपी ट्रक को हैदराबाद जबलपुर हाईवे की ओर ले गया है। तुरंत ही एक टीम इस ओर रवाना हुई और कन्हान टोल नाके तक पता लगाया, लेकिन कुछ हाथ नहीं लगा। इसी बीच अंदाजा लगाया कि आरोपी शायद तारसा रोड से होते गया होगा। अंदाजा सही साबित हुआ और पुलिस को तारसा रामटेक रोड के किनारे ट्रक मिल गया। आरोपी संजय को यहीं से गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस को इस पूरी कार्रवाई में केवल 48 घंटों का समय लगा। संजय की गिरफ्तारी के बाद पुलिस को हैरान करने वाली जानकारी मिली। उस पर विभिन्न थानों में चोरी के 31 से अधिक मामले दर्ज हैं। खास बात है कि इनमें से अधिकांश मामले ट्रक चोरी के हैं।
तो वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है।
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए। जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। पिछले कुछ दिनों से Nagpur शहर के विभिन्न हिस्सों से चौराहों पर लगे सीसीटीवी कैमरों की बैटरियां चोरी होने की घटनाएं सामने आ रही थी। ऐसे में पुलिस ने सघन जांच शुरू की। इसी बीच सक्करदरा पुलिस ने 5 आरोपियों को गिरफ्तार कर 11 मामलों का भांडाफोड़ किया। आरोपियों में 4 कबाड़ी हैं। ये लोग बैटरियों में सीसा निकालकर बेचा करते थे। आरोपियों के नाम नितिन रामचंद्र साहू, मुकेश साहू, रितेश राठौड़, राजकुमार साहू और संतोष साहू बताए गए हैं।
पुलिस ने बताया कि नितिन, मुकेश, राजकुमार और संतोष पेशे से कबाड़ी है। वहीं रितेश कबाड़ी मुकेश के यहाँ ड्राइवर है। वो एक पिकअप थ्री व्हीलर में चोरी की बैटरियों को इनके यहाँ पहुंचाता था। सीसीटीवी कैमरों के मेंटेनेंस करने वाले अधिकारी अरविंद कुमार ने बिंजानी कॉलेज के पास बने चौराहे के सीसीटीवी कैमरों की बैटरी शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कराया था। पुलिस इसी मामले की जांच कर रही थी। वहीं अन्य जगहों पर भी सीसीटीवी कैमरों की बैटरियां चोरी होने के मामले सामने आ रहे थे। पुलिस ने खुफिया तौर पर जांच शुरू की और चारों कबाड़ियों तक पहुंची। उनके पास से 70 बैटरियां, एक पिकअप थ्री व्हीलर, चार दोपहिया वाहन जब्त किए गए। पुलिस पूछताछ में हैरान करने वाली जानकारी मिली कि आरोपी सीसा धातु के लिए ये बैटरियां चुराते थे। ये काफी महंगी बिकती है। इसके बाद उनकी निशानदेही पर 176 किलोग्राम सीसा भी जब्त किया गया। इस प्रकार पुलिस ने कुल 3,60,000 रुपए का माल जब्त किया। जांच में ये भी पता चला कि आरोपियों ने 8 थाना क्षेत्रों के तहत 8 चौराहों से बैटरियां चोरी की थी। इस प्रकार पुलिस ने 11 मामलों का खुलासा किया। इनमें सक्करदरा, तहसील और नंदनवन में दो-दो मामले, जबकि सदर, बजाज नगर, बर्डी, अंबाझरी में एक-एक मामला दर्ज है।
कुकर्म की घटनाएं तेजी से बढ़ती जा रही है, खास तौर से नाबालिग लड़कियों के साथ कुकर्म के मामले अधिक देखने को मिल रहे हैं। नाबालिगों को बहला फुसलाकर दरिंदे अपनी हवस का शिकार बनाते हैं। इसी तरह के एक मामले में जिला व सत्र न्यायाधीश आर त्रिवेदी की अदालत ने नाबालिग के विनय भंग के आरोपी को दोषी करार देते हुए 5 वर्ष के सश्रम कारावास की सजा सुनाई और 2000 रुपए का जुर्माना भी लगाया।
ये मामला मानकापुर थाने में दर्ज किया गया था। प्राप्त जानकारी के अनुसार आरोपी 46 वर्ष का है और पीड़ित किशोरी का रिश्तेदार ही है। 11 जून 2020 को मानकापुर परिसर में आरोपी ने 15 वर्षीय किशोरी के साथ अश्लील हरकत की। पीड़िता ने मानकापुर थाने में शिकायत की। पुलिस ने पॉक्सो समेत अन्य धाराओं में मामला दर्ज किया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। जांच में पीड़िता के आरोप सही साबित हुए और पुलिस ने कड़ी चार्जशीट बनाई। कोर्ट ने पुलिस द्वारा प्रस्तुत किए गए साक्ष्य और गवाहों के आधार पर आरोपी को दोषी घोषित किया। पुलिस की ओर से महिला सहायक पुलिस निरीक्षक प्रीति शेंडे ने चार्जशीट दाखिल की और हवलदार प्रशांत बोंद्रे पैरवी अधिकारी रहे। वहीं पीड़िता की ओर से महिला वकील पांडे, जबकि आरोपी की तरफ से एडवोकेट साल्वे ने दलीलें पेश की। आरोपी को सजा सुनाए जाने से परिजनों ने समाधान व्यक्त किया है।
Nagpur जिला परिषद में 5 अक्टूबर को ओबीसी की 16 सीटों के लिए होने वाला उपचुनाव यहाँ की सत्ता का समीकरण बदल सकता है। कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस भले ही आघाड़ी कर चुनाव लड़ रही हो, लेकिन बीजेपी और शिवसेना दोनों ही सभी 16-16 सीटों पर उम्मीदवार उतार चुकी है। सभी पार्टियों के उम्मीदवारों का चुनाव प्रचार भी शुरू हो गया है। बीजेपी के पास उसकी चार सीटें रद्द होने के बाद 15 सीटें बची हुई है। कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस मिलाकर फिलहाल 30 सीटें हैं।
कहा जा रहा है कि अब बीजेपी सत्ता में वापसी के लिए पूरा जोर लगाने में जुट गई है। साम दाम की रणनीति पर काम शुरू कर दिया गया है। बीजेपी 16 में से कम से कम 12 सीटें जीतने का जी तोड़ प्रयास करने की पूरी तैयारी में है, ताकि 6 अक्टूबर को जब परिणाम आए तो उसकी कुल सदस्य संख्या 27 तो हो ही जाए। अगर 16 में से 12 सीटें भी बीजेपी ने हासिल कर ली तो वह गेम चेंजर हो सकती है। शिवसेना को कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस ने इस उपचुनाव में अलग थलग पर पल्ला झाड़ लिया है। इससे शिवसेना खेमे में भारी रोष है। 16 सीटों में से अगर उसने भी इस बार तीन से चार सीटें हासिल कर ली तो वह सभापति पद की मांग के साथ बीजेपी के साथ आ सकती है। ये भी चर्चा चल रही है कि शेकाप को भी सभापति पद देकर अपने पाले में बीजेपी ला सकती है। ये सब चुनाव परिणाम आने के बाद ही देखने को मिलेगा, लेकिन ग्रामीण राजनीति में रुचि लेने वाले जानकारों का गणित फिलहाल तो इसी तरह का चल रहा है। सभी 16 सीटों पर नुक्कड़ सभा भी शुरू होने की जानकारी है। अब तक के लगभग दो वर्ष के कार्यकाल में सत्ताधारी कांग्रेस को कोरोना के कारण दुर्भाग्य से अच्छी तरह कार्य करने का अवसर नहीं मिल पाया है। सरकार से निधि नहीं मिलने के चलते अनेक व्यक्तिगत लाभ की योजनाओं और विकास कार्य बुरी तरह प्रभावित हुए हैं। किसानों को भी समय पर मदद नहीं मिली है, जिसका विपरीत प्रभाव उपचुनाव में पड़ सकता है।
Nagpur शहर में अंबाझरी उद्यान का कल्याण करने के चक्कर में उसकी पूरी तरह दुर्दशा कर दी गई है। तत्कालीन बीजेपी सरकार ने उसे पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने के लिए एमटीडीसी को ट्रांसफर किया था। ऐसा लग रहा था यह एक विश्व स्तरीय उद्यान बनेगा, लेकिन विभाग ने जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया। उसके बाद फिर उद्यान की जिम्मेदारी मनपा के पास वापस आ गई। आज हालत ये है कि विकास की जगह यह दुर्दशा ही दुर्दशा का नजारा आता है। कभी यह उद्यान Vidharbh की शान हुआ करता था।
अंबाझरी उद्यान का कल्याण कब तक होगा बताने वाला मनपा में कोई अधिकारी नहीं है, क्योंकि उन्हें इसकी जानकारी ही नहीं है। महानगर पालिका के सत्ता में बैठे कर्णधारों ने अंबाझरी ओवरफ्लो पॉइंट पर स्वामी विवेकानंद स्मारक तो बेहद सुंदर तरीके से विकसित किया, लेकिन अंबाझरी उद्यान को अपनी हालात पर आंसू बहाने के लिए छोड़ दिया है। कोई नियोजन, कोई प्लानिंग ही नहीं नजर आ रही है। हालत यह है कि बच्चों की फिसल पट्टी टूटकर कबाड़ हो गई है, झूले धराशायी हो गए हैं, जंग लगते कबाड़ यहाँ कीड़ जोन में नजर आते हैं। कभी यहाँ टॉय ट्रेन भी चलती है। शहर के इस शानदार उद्यान की जो दुर्गति स्थानीय प्रशासन ने की है, उसे देख यहाँ नियमित आने वाले नागरिकों को दुख होता है और साथ ही रोष भी। उद्यान में लाइब्रेरी भी थी, आज वह बंद कर दी गई है और यहाँ काम करने वाले इसे किचन बनाकर रखे हुए हैं। यहाँ भोजन पकाने का काम हो रहा है। सुरक्षा के लिए पर्याप्त व्यवस्था भी नहीं है। सुंदरता का कबाड़ा हो रहा है। विकास के सपने दिखाकर लोगों को बेवकूफ़ बनाने का काम मनपा के अधिकारियों और पदाधिकारियों ने किया है। यहाँ भी मॉर्निंग वॉक के लिए समीप की बस्तियों में रहने वाले नागरिक आते हैं। उद्यान में शौचालय, मूत्रालय बंद है। कचरे से भरे हैं बच्चों के खेलने के सारे शीशा झूले आदि टूट फूट गए हैं। कोई बताने वाला नहीं है कि आखिर कब तक इस उद्यान का कल्याण होगा।
महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी सरकार द्वारा दो वर्ष से कोरोना संक्रमण के चलते धार्मिक स्थलों को बंद रखा गया है। धार्मिक स्थल बंद रहने से जहां एक और श्रद्धालुओं में भारी निराशा का वातावरण नजर आ रहा है, वहीं दूसरी ओर कई त्योहारों और धार्मिक आयोजनों को भी मनाने पर पाबंदियां लगाई गई है। गणेश उत्सव पर भी सादगी से ही मनाया जा रहा है। अब सात अक्टूबर से नवरात्र शुरू होने वाले हैं। यही वजह है कि अब देवालयों को शुरू करने की मांग जोर पकड़ती जा रही है।
अब तक मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को बार बार कई सामाजिक संगठनों और धार्मिक संगठनों ने धार्मिक स्थल खोलने के लिए गुहार लगाई है। एक तरफ श्रद्धालुओं की आस्था पर भारी असर पड़ रहा है तो दूसरी तरफ महाराष्ट्र के मंदिरों में काम करने वाले पुजारियों तथा पूजा पाठ करने वाले कर्मकांडी पंडित भी बेरोजगारी की कगार पर आ गए हैं। ऐसा लग रहा है कि सरकार कोई धार्मिक नीति में कोई बदलाव नहीं लाना चाहती है। देश के कई राज्यों में मंदिर तथा अन्य धार्मिक गतिविधियां जारी है, लेकिन महाराष्ट्र में ही कोरोना संक्रमण फैलने की बार बार हिदायतें दी जा रही है। श्रद्धालुओं के आयोजनों पर भी भारी असर पड़ रहा है। श्रद्धालुओं का मानना है कि नियमों के साथ धार्मिक कार्यक्रमों को मनाया जाना अनिवार्य है, लेकिन धर्म स्थलों को बंद रखकर देवी देवताओं की पूजा अर्चना पर रोक लगाना कहाँ तक यथोचित है। इस समय महाराष्ट्र के सभी मंदिर तथा धार्मिक आयोजन बंद पड़े हुए हैं। कई बार मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया है, लेकिन बाद में कोई आश्वासन पूर्ति की रस्म अदायगी नहीं की है। ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में मंदिर खुलेंगे या नहीं, इस पर भी प्रश्न चिन्ह लग गया है। नवरात्र श्राद्ध पक्ष समापन के बाद शुरू हो जाएगा। जगह जगह घट स्थापना होगी, मंदिरों में अखंड ज्योत जलेगी, लेकिन सरकार के द्वारा अभी तक नवरात्र को लेकर कोई गाइडलाइन जारी नहीं की गई है।
तो VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।